इजीली अंडरस्टैंड करने के लिए नीचे टेबल्स भी बनाई हैं ताकि इनकी मैपिंग से हम देख पाए कि कौन सा प्रोडक्ट हमारा इजीली सेल हो रहा है, कौन सा नहीं सेल हो रहा है। तो यहाँ पे मैक्सिमम सोल्ड की प्रोडक्ट है, टेबल है, यहाँ पे मॉडरेटली सोल्ड प्रोडक्ट्स की टेबल है और यहाँ पे मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स की टेबल है। Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया end to end machine learning का PROJECT लेके आया हूं। और हमेशा की तरह इस वीडियो में भी हम जो है सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, डेटा सेट के बारे में बात करेंगे, जुपिटर नोटबुक्स जो हमने लिखी है, मॉडल की कैसे ट्रेनिंग करी है, वो सारी डिटेल्स, PROJECT का डेमो और जो है पूरे कोड का वॉक थ्रू, वो सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में बात करेंगे। उसके अलावा अगर आप इस PROJECT को अपने किसी भी पर्पज़ के लिए, पर्सनल पर्पज़ के लिए या प्रोफेशनल पर्पज़ के लिए या एकेडमिक पर्पज़ के लिए, आप किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं, अगर आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अभी फ्लैश हो रहा है, आप WhatsApp कर सकते हैं या बाकी की डिटेल्स जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दी है। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे PROJECT के पूरे वर्किंग डेमो के बारे में। ओके, तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये मैंने एक वेब पेज खोला हुआ है। ये एक customer segmentation ऐप है। इसमें जो है बेसिकली हमने कस्टमर्स को डिफरेंट सेगमेंट या डिफरेंट क्लस्टर्स में बांटा है। और चलिए सबसे पहले बिल्कुल स्टार्टिंग से शुरू करते हैं। जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये एक साइन इन पेज है। साइन इन पेज से पहले हम जो है जनरली अगर आपके पास साइन इन नहीं है तो किसी भी एक वेब ऐप या वेबसाइट के ऊपर आपको साइन अप करना होता है। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि ये एक साइन इन का पेज है। अगर आपके पास साइन इन नहीं है तो यहाँ से अगर आप if you are not registered yet then you can sign up here. तो आप जैसा आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो एक नया वेब पेज खुल जाता है sign up dot HTML, और यहाँ पे जो है आप अपनी डिटेल्स डाल के जो है अपने आप को साइन अप करवा सकते हैं। तो चलिए, क्योंकि हम डेमो कर रहे हैं, हम एक डेमो कर ही लेते हैं। यहाँ पे मैं कोई भी एक सैंपल नेम दे देता हूँ। This is my sample test name and again यहाँ पे मैं एक सैंपल लास्ट नेम, यहाँ पे मैंने एक लास्ट नेम दे दिया है। और कोई भी मैं एक डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, डेट ऑफ बर्थ, कुछ बेसिक सी डिटेल्स हैं जो कि आपको इसमें देनी होती है। उसके बाद you will get signed up with this your gender and let's say कोई भी एक email, sample test demo at the rate Gmail dot com. So याद रखिएगा, मैंने जो है सैम्पल टेस्ट डेमो नाम की एक ईमेल दी है, क्योंकि यही हमारा फिर आगे जाके यूज़र नेम होने वाला है। और पासवर्ड मैं दे रहा हूँ सैम्पल के लिए one two three four five six seven eight. और यहाँ पे मोबाइल नंबर कुछ भी एक टेन डिजिट्स का आप मोबाइल नंबर दे सकते हैं। तो जैसे ही आप ये सारी डिटेल फिल करेंगे, उसके बाद जैसे ही आप साइन अप करेंगे तो, और उससे पहले साइन अप करने से पहले मैं बैकएंड पे इस पे जो है डेटाबेस में दिखा देता हूँ कि ऐसी अभी किसी इस नाम की कोई एंट्री नहीं है।
सो, जैसे अगर आप देखें सेलेक्ट स्टार फॉर, सो ये मेरी एक टेबल है जो कि customer segmentation मेरा डेटाबेस है और उस डेटाबेस के अंदर ये मेरी एक टेबल है, यूजर्स की टेबल है। इसमें सारी यूजर्स की डिटेल है, जैसे कि first name, last name, date of birth, date of month, जो भी हम डिटेल्स जो ये हैं यहाँ से हम जो दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आ, आपको क्रॉस चेक करवाने के लिए यहाँ पे दे देता हूँ where select star from customers where email is this one. So I just want to make sure कि अभी हमारे पास ऐसा कोई यूज़र एग्जिस्ट नहीं करता है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं कोई ऐसा यूज़र है नहीं, नल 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 आ रहा है, तो दैट मीन्स ऐसा हमारा डेटाबेस में कोई यूज़र नहीं है। और अब मैं जो ये डिटेल दूँगा तो ये ये पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी क्या करेगी, ये पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी में बीच में हमने एक REST API लिखी हुई है जो कि इन सारी डिटेल्स को लेके REST API जो है चेक करेगी, अगर सारी डिटेल्स करेक्ट है तो डेटाबेस के अंदर इनकी एंट्री कर देगी। तो लेट्स से मैं अगर यहाँ पे साइन अप करता हूँ, please match the request format, okay. तो यहाँ पे शायद ये एरर आ रहा है क्योंकि ये इसको एक सिंगल वर्ड ट्रीट करना चाह रहा है। तो आ, मैं इसको यहाँ पे स्पेस हटा देता हूँ और उसके बाद मैं अगर साइन अप करता हूँ तो जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं user registered successfully, go to sign in page. तो यहाँ पे चेक करने के लिए अगर मैं ये मेरा एसक्यूएल वर्क बेंच है, इसमें मैं दोबारा से सेम क्वेरी चलाता हूँ और लेट्स सी कि ये एंट्री आई है कि नहीं। ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये सेम एंट्री आ गई, simple test name, user name, जो भी हमने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट किया था और जो भी हमने ईमेल और वो सेलेक्ट किया था, पासवर्ड या और सारी डिटेल। सो दैट मीन्स कि हमारा यूज़र जो है सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो गया। उसके बाद हम यहाँ से हम जो है साइन इन पेज के ऊपर जा सकते हैं और हम यहाँ पे सेम जो यूज़र नेम था उसी से हम लॉगिन करने वाले हैं जिसको हमने अभी जस्ट क्रिएट किया है। उसके लिए पासवर्ड हमारा ये था one two three four five six seven eight. तो ये मेरा यूज़र नेम हो गया और ये मेरा पासवर्ड हो गया। तो जैसे ही मैं साइन इन करूँगा तो मैं इसके होम वाले पेज के ऊपर चला जाऊँगा जहाँ से हम customer segmentation करने वाले हैं, ठीक है। तो हम यहाँ से जो है इस होम पेज के ऊपर आ गए हैं। यहाँ से हम जो है बेसिकली दो तरीके से कस्टमर का सेगमेंटेशन कर सकते हैं, दो तरीके, प्रोडक्ट के बेसिस के ऊपर और पिन कोड के बेसिस के ऊपर। अब इस चीज़ को समझने के लिए ताकि आप इससे रिलेट कर पाएँ तो आई थिंक सबसे पहले हमें जो है डेटा के बारे में देख लेना चाहिए। रीज़न बीइंग क्योंकि मैं अगर यहाँ से डायरेक्ट ये आगे का डेमो दिखाऊँगा तो you will not be able to relate with it. तो मैं यहाँ पे जो है आपको एक बार डेटा का क्विक वॉक थ्रू करवा देता हूँ कि डेटा है क्या और हम किस बेसिस पे जो है कस्टमर का सेगमेंटेशन यानी कि डिफरेंट क्लस्टर्स बनाने वाले हैं। तो यहाँ से जो मैं डेटा की बात कर रहा हूँ ये डेटा इंडियन मार्केट का ही है।
जैसे ये बेसिकली कुछ ऑर्डर्स का डेटा है, जैसे ऑनलाइन ऑर्डर्स जो आपके आते हैं वो सारी डिटेल्स का डेटा है। तो एक क्विक वॉक थ्रू करवा देता हूँ हर कॉलम का, यानी कि हर फीचर का। तो हमारे लिए Machine Learning में हर कॉलम एक फीचर के तरीके से ट्रीट किया जाता है। तो इसमें हर फीचर को एक बार देख लेते हैं और फिर देन वी विल डिसाइड कि हमारी पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए, Customer Segmentation की प्रॉब्लम के लिए कौन सा कॉलम या कौन सा फीचर इंपॉर्टेंट है, और हमें अगर वो इंपॉर्टेंट है तो क्या हमें उसके ऊपर कोई फीचर इंजीनियरिंग करनी है और वो बाकी की सारी चीज़ें। तो सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पे एक कॉलम है ऑर्डर्ड ऑन, इसमें कुछ नहीं है, एक डेट है जिस डेट को ये एक ऑर्डर प्लेस हुआ था। ये शिपमेंट की आईडी है, बेसिकली एक यूनिक आईडी होती है। उसके बाद ये ऑर्डर की आइटम की आईडी है, बेसिकली ये भी एक यूनिक आईडी होती है। ये ऑर्डर की आईडी है। तो ऑर्डर आइटम आईडी मतलब उस ऑर्डर के अंदर कौन सा आइटम जो है बाय बाय किया है यूजर ने, वो डिटेल होती है। एच एस एन कोड ये एक ये भी एक यूनिक आइडेंटिफायर होता है। उसके बाद ऑर्डर स्टेट मतलब अभी आ, किस ऑर्डर में है स्टेट, ऑर्डर का टाइप, उसके बाद F S N, S K U, product. So ये जैसे आ, हमारे जो शिपमेंट और उन सब चीज़ों के लिए कुछ नंबर्स या यूनिक आइडेंटिफायर होते हैं, वो सारी हमें वो देने होते हैं, और वो वो सारी चीज़ें। अब एस के यू हमारा जो है बेसिकली आप एक तरीके से ये मान लो कि यूज़र ने क्या सर्च किया था आपके प्लेटफॉर्म के ऊपर, जैसे combo Virat, navy blue white Virat, black lowing स्लावी woollen cap, whatever it is, navy blue baseball cap cotton, और वो सारी बेसिकली यूजर की क्या सर्च टर्म्स थी। और यहाँ पे एक्चुअल में प्रोडक्ट का पूरा डिस्क्रिप्शन, यानी कि प्रोडक्ट का नेम क्या है बेसिकली, जैसे Pramukh Raj enterprise solid sports regular cap free band, basically उसका यूजर का प्रोडक्ट का ही डिस्क्रिप्शन है। यहाँ पे इनवॉइस नंबर है, ये सेंट्रल जीएसटी है, ये आईजीएसटी है, ये स्टेट जीएसटी है, अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर जीएसटी लगा है कि नहीं है। यहाँ पे किस डेट की इनवॉइस डेट है, यहाँ पे इनवॉइस अमाउंट है, ये सेलिंग प्राइस है, ये शिपिंग अमाउंट है, ये कितनी क्वांटिटी यूजर ने बाय करी है, ये प्राइस है, उस एक यूनिट का कितना प्राइस था, जैसे ये उसका कितना प्राइस था। उसके बाद यूजर का बायर का नेम, किस address, ship to the name किसको भेजना है, उसका shipping address, address line one, address line two, city, Rajasthan, then state, then pin code and then dispatch date, dispatch, और वो सारी डिटेल जो है, ट्रैकिंग आईडी। उसके बाद ये जो है पैकेज जो है, जिस बॉक्स में वो पैकेज करके भेजा गया, उसकी लेंथ, उसकी विड्थ, उसकी हाइट, वो सारी डिटेल्स, पैकेज की लेंथ। और ये है रेडी टू मेक है, मतलब ऐसा तो नहीं है ये रेडी टू मेक वाला प्रोडक्ट है और इसके साथ कोई अटैचमेंट है कि नहीं है। तो इस तरीके से ये एक ऑनलाइन ऑर्डर जैसे हम करते हैं तो इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट जो है पैरामीटर्स का डेटा हमारे लिए जनरेट होता है। और उनमें से एक का मैंने एक एग्जांपल बताया कि it looks like something like this, ठीक है। तो ये हमारा डेटा सेट है और इस डेटा सेट को यूज करके हम हमारे प्रोडक्ट्स को जो है तीन, अ, बे, तीन बेसिकली पैरामीटर्स के ऊपर ग्रुपिंग करने वाले हैं, यानी कि उनकी क्लस्टरिंग करने वाले हैं। सबसे पहला हमारा अ, जो है पैरामीटर है वो है ये कि प्रोडक्ट के बेस पे हम क्लस्टरिंग करने वाले हैं, यानी कि हम ये जानना चाह रहे हैं इस यानी कि हम यहाँ ये जानना चाह रहे हैं कि इस डेटा के बेसिस के ऊपर हम अपने कौन से हमारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो कि हमारे मैक्सिमम सेलिंग है, और लेट से कौन से हमारे मॉडरेटली सेलिंग है, और कौन से हमारे जो है बिल्कुल ही मिनिमम सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं। ताकि जब हमें ये पता लग जाएगा कि मिनिमम सेलिंग प्रोडक्ट्स ये हैं तो हम उनके ऊपर कुछ आगे की फर्दर स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, या तो हम उन्हें डिसकंटिन्यू कर सकते हैं, या तो हम उनके साथ कोई ऑफर जो है वो रोल आउट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पे दो तरीके से क्लस्टरिंग करने वाले हैं, प्रोडक्ट और दूसरा हम पिन कोड। पिन कोड का मतलब है कि किस एरिया में हमारे प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा सेल हो रहे हैं, किस एरिया में हमारे मॉडरेटली सेल हो रहे हैं, या किस सिटी या किस टाउन में हमारे जो है मिनिमम सेल हो रहे हैं। तो इन दो पैरामीटर्स के बेस पे हम क्लस्टरिंग करेंगे। और क्लस्टरिंग करने के लिए हम यहाँ पे जो एक C S sample C S V test C S V हम जो है इसको देंगे, और जैसे ही हम यहाँ पे सी एस वी हम यहाँ से ब्राउज करेंगे, उसके बाद यहाँ पे हम इनमें से कोई एक सेलेक्ट कर सकते हैं किस बेस के ऊपर हम जो है क्लस्टरिंग करने वाले हैं। और जैसे ही मैं यहाँ से प्रोडक्ट सेलेक्ट करता हूँ तो ये इस डेटा को यूज़ करके प्रोडक्ट के बेस पे आपकी जो है क्लस्टरिंग करके दे देगा। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे सबमिट किया, उसके बाद मैं आपको ये दिखा देता हूँ, इसने एक बहुत ही अच्छा ग्राफ जो जनरेट किया है कि, और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो रेड डॉट्स हैं वो मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं, जो ब्लू डॉट्स हैं वो हमारे मॉडरेटली सोल्ड यानी मीडियमली सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं, और जो ग्रीन डॉट्स हैं वो हमारे मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं। तो जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस वाई एक्सिस के ऊपर हमारी क्वांटिटी है, और यहाँ पे एक आ, जो ग्रीन डॉट है ये लेट से जैसे इसमें 200 से ज़्यादा क्वांटिटी है तो ये हमारा मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट है, और ये ब्लू डॉट्स हमारे मॉडरेटली सोल्ड प्रोडक्ट्स है। अब इस ग्राफ को देख के हमें ये नहीं समझ में आ रहा, क्योंकि यहाँ पे जैसे आप नीचे एक्स एक्सिस के ऊपर देखोगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट के लेबल एनकोडेड है, यानी कि प्रोडक्ट का नेम को एक नंबर दे दिया है और उसके बेस पे यहाँ पे वो जो है ग्राफ में दिख रहे हैं। तो इससे हमें ये नहीं समझ में आ रहा कि कौन सा लेबल कौन से प्रोडक्ट के लिए है। तो इस चीज़ को भी इजी करने के लिए मैंने एक नीचे पूरी टेबल बनाई है, वो भी मैं आपका उसको वॉक थ्रू करवाऊंगा। तो उससे पहले जल्दी से एक बार ये बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे एक्स एक्सिस के ऊपर जो है हमारे लेट से हमारे रेड डॉट्स हैं, जिस जिसको लेट से किसी एक प्रोडक्ट को हमने जीरो लेबल दिया, किसी दूसरे प्रोडक्ट को वन दिया, किसी को टू दिया, तो जो ये रेड वाले जो हैं जीरो से फोर्टी फाइव या फिफ्टी तक ऑलमोस्ट स्पेंड कर रहे हैं, ये वाले प्रोडक्ट्स हमारे जो हैं मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं। और जो फिफ्टी से लेके हंड्रेड से ज़्यादा वाले हैं जिनका लेबल, वो हमारे मॉडरेटली हैं, और ये ग्रीन वाले जो हैं हमारे मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं। अब इनकी जो बेसिकली मैपिंग कैसे है वो ये है, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। अब मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स की यहाँ पे तीन टेबल बन गई हैं। ये सेम ही डेटा को ज़्यादा इजीली अंडरस्टैंड करने के लिए नीचे टेबल्स भी बनाई हैं ताकि इनकी मैपिंग से हम देख पाए कि कौन सा प्रोडक्ट हमारा इजीली सेल हो रहा है, कौन सा नहीं सेल हो रहा है। तो यहाँ पे मैक्सिमम सोल्ड की प्रोडक्ट है, टेबल है, यहाँ पे मॉडरेटली सोल्ड प्रोडक्ट्स की टेबल है, और यहाँ पे मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स की टेबल है। तो सबसे पहले बात करते हैं, जैसे यहाँ पे हमारा लेबल जीरो था और उस प्रोडक्ट उस प्रोडक्ट का नाम है ये वाला एल्मोस एपिल्यूक्यू sports regular cap whatever it is. ऐसे ही हमारा जिसका लेबल वन है उस प्रोडक्ट का नाम ये है। सो दैट मीन्स कि ये वाले सारे प्रोडक्ट्स जो हैं हमारे मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं, और यहाँ पे जो है ये वाले सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो मॉडरेटली सोल्ड है, मतलब ठीक ठाक बिक्री हो रही है इनकी। और यहाँ पे जो एक प्रोडक्ट है जो कि सबसे ज़्यादा बिक रहा है, जिसका लेबल 87 है, और ये यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसका नाम है winter knit beanie cap with neck warmer and all this. तो ये हमारा मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट है। तो जब आपको ये पता लग जाता है कि ये मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं, तो आप इनके अगेंस्ट में या इनको इम्प्रूव करने के लिए आपको स्ट्रेटजी बना सकते हैं, ठीक है। ये तो हमारी होगी प्रोडक्ट के बेस पे ऊपर जो है क्लस्टरिंग। अगर मैं सेम जो है सेम ऑर्डर सीएसवी का यूज करके मैं अगर पिन कोड के बेसिस पे क्लस्टरिंग करना चाह रहा हूँ, दैट मीन्स कि मैं पिन कोड वाइज ये चेक करना चाह रहा हूँ कि किस सिटी या एरिया या रीजन में हमारे प्रोडक्ट किस तरीके से सेल हो रहे हैं। तो जैसे ही मैं यहाँ पे सबमिट करूँगा तो मेरे लिए एक नया ग्राफ जो है जनरेट होकर आ जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे मेरे लिए एक नया ग्राफ जनरेट हो गया, आ गया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं k means clustering pin code sales. वैसे ही सिमिलर टू जैसे रेड डॉट्स हमारे जो हैं, ये इस ग्राफ में रेड डॉट्स जो है मिनिमम सोल्ड पिन कोड्स को बता रहे हैं कि इन इन पिन कोड्स के ऊपर मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स जो मिनिमम सेलिंग हो रही है, ग्रीन वाले मीडियम को बता रहे हैं और ब्लू वाले मैक्सिमम को बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप देख पाएंगे यहाँ पे भी पिन कोड की जो है बेसिकली एनकोडिंग कर रखी है। पिन कोड जो है हमारा एनकोड कर रखा है। लेट से कोई एक पिन कोड है सिक्स डिजिट का, उसको हमने जीरो से मैप कर दिया, किसी दूसरे पिन कोड को वन से मैप कर दिया। लेकिन यहाँ से यहाँ सिर्फ ग्राफ देखने से आपको ये समझ में नहीं आएगा कि कौन से पिन कोड के ऊपर जो है वो आपकी जो है कितनी सेलिंग हो रही है। तो उसको बेसिकली अच्छे से समझाने के लिए नीचे जो है सिमिलर टेबल बनाई गई है और यहाँ पे आप क्वांटिटी देख पा रहे हैं कि किस पिन कोड के ऊपर प्रोडक्ट की कितनी सेलिंग हो रही है, ठीक है।
तो यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊं, जैसे ये हमारे मैक्सिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं इस पिन कोड के ऊपर, लेट्स से जिसका लेबल सिक्स है और वो एक्चुअल पिन कोड ये है, तो ये यहाँ पे हमारा मैक्सिमम सोल्ड मैक्सिमम सोल्ड जो है प्रोडक्ट है, ठीक है। ऐसे ही हमारा जिसका लेबल ये वाला है ट्वेंटी फोर है, वो वो एक्चुअल पिन कोड है one eight two one two one. तो इस प्रोडक्ट इस पिन कोड के ऊपर भी हमारे जो हैं प्रोडक्ट्स जो हैं मैक्सिमम सोल्ड हो रहे हैं। ऐसे ही सिमिलरली बाकी की सारी टेबल जो हैं, और यहाँ पे दूसरी टेबल सिमिलरली यहाँ पे मॉडरेटली सोल्ड वाली है। तो यहाँ पे जो लेबल आपका 162 है, यानी कि 162 आपका यहाँ कहीं आएगा इस ग्राफ के अंदर। तो वहाँ उसका एक्चुअल पिन कोड क्या है, उसका एक्चुअल पिन कोड है ये five three three two four seven. ऐसे ही जहाँ पे लेबल 163 है उसका एक्चुअल पिन कोड है ये five double three three zero seven. तो आप इस पिन कोड के बेसिस के ऊपर देन यू कैन डिसाइड कि ओके ये किस एरिया का पिन कोड है, यहाँ पे हमारे प्रोडक्ट जो है मॉडरेटली सोल्ड हो रहे हैं, ठीक ठाक सोल्ड सेल हो रहे हैं। ऐसे ही जो मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट है वो यहाँ पे है। तो इन इन पिन कोड्स के ऊपर हमारे मिनिमम सोल्ड प्रोडक्ट्स हैं, तो इनके लिए आप जो है आगे की फर्दर स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हुआ हमारा जो कंप्लीट डेमो। इसमें जो हमारा हमने साइन अप कवर किया है, साइन इन कवर किया है, और जो पूरा जो होम या डैशबोर्ड जिसमें हम क्लस्टरिंग कर रहे हैं वो सारा हमने कवर किया। उसके बाद हमने डेटा का एक वॉक थ्रू कर लिया। अब हम नेक्स्ट हम बात करेंगे जुपिटर नोटबुक की और बाकी के कोड की। तो जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, ये मेरे इसको मैंने पूरे source code को या पूरे प्रोजेक्ट को जो है वी एस कोड में इंपोर्ट कर लिया है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये मेरी रूट डायरेक्टरी है। और एक बार क्विक प्रोजेक्ट की स्ट्रक्चर का भी वॉक थ्रू करवा देता हूँ। ये हमारी रूट डायरेक्टरी है, यहाँ पे हमारा डेटा पड़ा है जो जिसको हमने ट्रेनिंग और उन सब में यूज़ किया है। यहाँ पे हमारे ट्रेंड मॉडल की बाइनरीज पड़ी हैं, पिकल फाइल बेसिकली जो हमने यूज़ किए हैं प्रोडक्शन में। ये हमारा नोटबुक्स है जिसका मैं अभी वॉक थ्रू करवाऊंगा। स्टैटिक में हमारी जो जो हम ग्राफ जनरेट करते हैं वो वाले यहाँ पे हम आके स्टोर हो जाते हैं। टेम्पलेट्स में हमारे जो है फ्रंट एंड का कोड है और ऐप डॉट पी वाई में हमारा बैक एंड का कोड है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं जुपिटर नोटबुक की। जुपिटर नोटबुक में हमारा जो है जैसे सबसे पहले हमने क्लस्टरिंग करी थी बेस्ड ऑन प्रोडक्ट्स, तो हम पहले उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे यहाँ पर सबसे पहले हमने जो है रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया है। उसके बाद जो हमारी सी एस वी फाइल को उसको रीड किया डेटा फ्रेम के फॉर्म में। अब हम जो है प्रोडक्ट के बेस पे जो हम जो है क्लस्टरिंग करने वाले हैं, तो इस केस में हमारे लिए दो रेलेवेंट कॉलम हो जाते हैं, बाकी कॉलम हमारे लिए रेलेवेंट नहीं है। रीजन बीइंग कि वो यूनिक आइडेंटिफायर हैं या उनका उतना those are not relevant as per the problem statement. हम क्या करने वाले हैं इसमें, हम करने वाले हैं प्रोडक्ट के बेस के ऊपर क्लस्टरिंग। तो हमारे लिए प्रोडक्ट और उसकी क्वांटिटी सबसे ज़्यादा रेलेवेंट कॉलम है या रेलेवेंट फीचर है। तो हमने यहाँ पे उनके नेम बना लिया और उनकी एक कॉपी निकाल ली एक डिफरेंट डेटा फ्रेम में। फिर हमने यहाँ पे ग्रुप बाय लगाया है, ग्रुप बाय क्वांटिटी, और फिर हमने जो है वो सारी डिटेल्स हमने यहाँ पे ले ली है। उसके बाद हमने लेबल एनकोडर एनकोडिंग करी है, क्योंकि आ, हम जो है डायरेक्ट डेटा इसी फॉर्म में नहीं दे सकते, हमारे मॉडल को वो समझेगा ही नहीं, तो इसलिए हमने यहाँ पे लेबल एनकोडर का यूज़ किया है, लेबल की एनकोडिंग करी है प्रोडक्ट्स, और यहाँ पे हमने उसको एनकोड कर लिया है। उसके बाद हमने स्केलर का यूज़ किया है। स्केलर हम बेसिकली इसलिए यूज़ करते हैं कि ताकि हमारा डेटा सेम स्केल के ऊपर हो, हमारा मॉडल कभी बायस ना हो, ठीक है। यहाँ पे हमने स्केलर का यूज़ किया है, उस स्केलर के को फिट एंड ट्रांसफॉर्म किया इन दो कॉलम्स के ऊपर। उसके बाद यहाँ पे हमने k means clustering का यूज़ किया। हम बेसिकली तीन क्लस्टर बनाना चाह रहे थे कि कौन से प्रोडक्ट जो हैं सबसे कम बिकने वाले हैं, कौन से प्रोडक्ट जो हैं ठीक ठाक बिक रहे हैं, और कौन से प्रोडक्ट जो हैं जो अच्छे बिक रहे हैं। तो हम इन ये तीन क्लस्टर बनाना चाह रहे थे, तो दैट्स वाई यहाँ पे cluster number of cluster is value is three. तो यहाँ पे k-means का ऑब्जेक्ट बनाया है और यहाँ पे फिट और प्रोडक्ट किया है, और यहाँ से जो है प्रोडक्ट सेल्स और क्लस्टर यहाँ पे जो जो भी प्रोडक्शन इसने दिए हमने इसमें असाइन करवा दिए। उसके बाद we are verifying cluster results by examining the cluster centers for product sales clustering. तो यहाँ पे जो हमने एक इनवर्स ट्रांसफॉर्म का कॉन्सेप्ट होता है जिसको आप यूज कर से करके आप ये चेक कर सकते हो कि आपकी क्लस्टरिंग ठीक हो रही है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद गलती से अगर आ, ऐसा भी हो सकता है कि बहुत बार ऐसा हो सकता है कि जब आपने अपने मॉडल को ट्रेन किया है तो आ, वो डेटा सेट आपको कोई एक्चुअल में मिल जाए जो कि आपने ट्रेनिंग के टाइम पे नहीं दिया था। तो आ, ऐसे केस को हैंडल करने के लिए भी यहाँ पे अलग से हमने एक डिफरेंट आईडी हम सेट कर लेते हैं। बेसिकली उसमें क्या होता है कि जैसे हम अपने लेबल को जो है एनकोड करते हैं, इसको प्रोडक्ट को जो हम बेसिकली हम यहाँ पे एनकोड करते हैं, प्रोडक्ट का जो लेबल है उसको एनकोड करते हैं। तो लेट से कोई ऐसा ही नेम आ गया, कोई नया ही प्रोडक्ट आ गया जो हमने कभी ट्रेनिंग में देखा ही नहीं था एक्चुअल में, तो उस टाइम पे हम क्या करेंगे, उसको लेबल को एक नया लेबल असाइन कर देंगे, ठीक है। और फिर अकॉर्डिंगली हम उसकी एक डिफरेंट मतलब क्लस्टरिंग करते टाइम वो उसकी ग्रुपिंग उसके बेस पे होगी, उस लेबल के बेस के ऊपर, ठीक है। उसके बाद हम जैसा मैंने आपको बताया था कि जैसे हम क्लस्टरिंग बना लेते हैं, ग्राफ बन जाता है हमारा या प्लॉट हो जाता है, उसमें हम ये चीज़ नहीं डिफाइन, मतलब ये चीज़ समझना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि कौन सा प्रोडक्ट किस लेबल से मैप्ड है। तो उसके लिए यहाँ पे जो हमने आगे का लॉजिक लिखा हुआ है कि जैसे जो भी हमने लेबलिंग करी है उसको बेसिकली वापस से समझने के लिए जिनके बेसिस पे हमने टेबल बनाई थी उसको वापस से समझने के लिए कि कौन सा लेबल किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे यहाँ पे एक, एक एग्जांपल यहाँ पे ये है, ये लेबल सिक्स है। अब मुझे नहीं पता कि ये लेबल सिक्स किस चीज़ को, कौन से पिन कोड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये सेम इन्फॉर्मेशन दोबारा से इसकी मैपिंग यहाँ पे दिखाने के लिए यहाँ पे वो सारा लॉजिक लिखा हुआ है। तो जैसे यहाँ पे एक लेबल सिक्स जो है इस पिन कोड को जो है मैप करता है, ठीक है। तो यहाँ पे वो वाला लॉजिक लिखा हुआ है कि आप आप अपने क्लस्टर को रीनेम कर देते हो और यहाँ पे रीनेम में मतलब जैसे मैंने मिनिमम सोल्ड, मैक्सिमम सोल्ड और मॉडरेटली सोल्ड वाले क्लस्टर बनाए थे और यहाँ पे जो हमने यहाँ पे हम ग्राफ को प्लॉट कर रहे हैं और यहाँ पे जो जैसे जो मैं आपको बता रहा हूँ जो हमने टेबल बनाई है वो यहाँ पे उनकी जो है वापस से आ, क्या बोलते हैं मैपिंग करी है, kind of reverse mapping. So हमें मॉडल को देने के लिए हम डायरेक्टली नेम ऐसे नहीं दे सकते, तो हमने क्या किया कि हमने उसकी लेबल एनकोडिंग कर दी, लेबल एनकोडिंग करके हमने ग्राफ जनरेट कर लिया। उसके बाद फिर अब वो ग्राफ से हमें डायरेक्ट सिर्फ ये समझ में नहीं आएगा कि कौन सा प्रोडक्ट किस चीज़ से मैप्ड है या कौन सा लेबल किस चीज़ से मैप्ड है, तो हमें फिर से वो रिवर्स जो है लेबलिंग को वो करना पड़ेगा। वो हमने यहाँ पे वो वाला लॉजिक हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये वाला केस था हमारा। Let's say if we want to do labelling based on sorry clustering based on the product कि कौन सा प्रोडक्ट मैक्सिमम सोल्ड है, कौन सा प्रोडक्ट मिनिमम सोल्ड है। उसके बाद नीचे आ जाते हैं दूसरे वाला जो जो हमने दो टाइप की क्लस्टरिंग करी है। उसके बाद जो दूसरी है वो पिन कोड के बेसिस के ऊपर है। Very similar logic, very same to same, बस डिफरेंट ये है कि यहाँ पे हमने uh, पहले हमने प्रोडक्ट और क्वांटिटी लिया था, अब हम पिन कोड और क्वांटिटी, क्योंकि हम पिन कोड के बेस के ऊपर वो करना चाह रहे हैं क्लस्टरिंग, तो हमारे लिए ये दो रेलेवेंट कॉलम बन जाते हैं। तो हम यहाँ पे बस उनकी एक कॉपी बना लेते हैं, उसके बाद ग्रुप बाय करके वो बेसिकली प्रोडक्ट की पिन कोड की पिन कोड वाइज उसकी सेल्स निकाल लेते हैं कि कौन से पिन कोड पे कितनी सेल हो रही है। यहाँ पे लेबल एनकोडर है, यहाँ पे फिर सेम वही लेबलिंग उसको एनकोड कर दिया उस डेटा को, यहाँ पे स्केलिंग अप्लाई कर दी, यहाँ पे k-means का ऑब्जेक्ट बना लिया। यहाँ पे भी हम तीन ही क्लस्टर बनाना चाह रहे हैं, वो पिन हम सिमिलरली तीन क्लस्टर बनाना चाह रहे हैं based on the pin codes, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने क्लस्टरिंग करके यहाँ पे हमने एक दोबारा से वेरीफाई करी है कि हमारे जो क्लस्टरिंग हो रही है वो करेक्ट हो रही है कि नहीं हो रही है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे अगर हम आते हैं, उसके बाद जो हमने आ, हमारे जो क्लस्टर बने उनके नेम चेंज कर दिए, मिनिमम सोल्ड, मैक्सिमम सोल्ड, और क्योंकि अदरवाइज यहाँ पे क्लस्टर के नेम भी एक जैसे जीरो वन टू इस टाइप से आते, तो उसको ज़्यादा लॉजिकल अंडरस्टैंडेबल ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल बनाने के लिए जो है उन क्लस्टर्स को नेम वैसे वाले दिए ताकि ह्यूमन जो है अंडरस्टैंड कर पाए। उसके बाद वो ग्राफ को प्लॉट किया और अगेन यहाँ पे फिर से हमने रिवर्स मैपिंग करी है, लेबल से हमने वो पिन कोड्स निकाले कि कौन सा लेबल किस कौन से पिन कोड पे, जो हमारी टेबल जो है यूआई साइड पे बन रही है। उसके बाद यही वाली चीज़ें हैं। उसके बाद यहाँ पे ये सेम सिमिलर टाइप का ग्राफ है।
जो हमने ट्रेनिंग के टाइम पे यूज किया था, ये वाला, ये पिन कोड्स के बेसिस के ऊपर का ग्राफ है। उसके बाद यहाँ पे आ, हमने जो है, जो हम मॉडल हमने जो ट्रेन कर लिया है उसको, मॉडल को, एनकोडर को और स्केलर को, उन सबको हमको सेव करना पड़ेगा और हम वो सेम जो है हम आगे उसमें आ, हमारे बैकएंड में यूज करते हैं। ठीक है, ये हमारा हो गया जुपिटर नोटबुक। उसके बाद हम आते हैं एक quick walk through of our backend. Backend में हमने जो है हमारा Flask सर्वर रन हो रहा है और Flask सर्वर के ऊपर जो बेसिकली हमने REST API एंड पॉइंट्स लिखे हैं, तो फ्रंट एंड और बैक एंड के बीच में REST API एंड पॉइंट है जो कि एक दूसरे से टॉक करते हैं। ठीक है, और REST API कॉल आती है, बैक एंड अकॉर्डिंगली उसके अकॉर्डिंग वाली फंक्शनल लॉजिक को एग्जीक्यूट करता है। अब यहाँ पे इस बैकएंड में जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज थी उनको इंपोर्ट किया है। उसके बाद यहाँ पे Flask का ऑब्जेक्ट बनाया है। उसके बाद यहाँ पे जो है ये वाली डिटेल्स जो हैं, जो हमने बाइनरीज या जो बेसिकली पिकल फॉर्म में या जॉब लिब की फॉर्म में जो हमने इसको एनकोडर को, स्केलर को और k-means मॉडल को सेव किया था, वो हम यहाँ से लोड कर रहे हैं। ये ये जो हमने सेव कर लिया था वो यहाँ पे सेव कर लिया था और यहाँ पे हम उनको लोड कर रहे हैं। ये हमारे ट्रेंड मॉडल है, आप ऐसे समझ लीजिए। डेटाबेस का यूआरएल, डेटाबेस हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि हम यूज़र की डिटेल्स को, हमारे यूज़र्स की डिटेल को हम रख सकते हैं। यहाँ पे हमने डेटाबेस का यूआरएल दिया हुआ है, ये मेरा यूज़र नेम है, ये मेरा पासवर्ड है, ये मेरा लोकल होस्ट के ऊपर रनिंग है और ये मेरा जो है डेटाबेस का नेम है। उसके बाद यहाँ पे यूज़र क्लास बनाई है। जब हम बेसिकली नया यूज़र हम क्रिएट करते हैं तो यहाँ पे हमने जो यूज़र क्लास बनाई है तो यहाँ उसका यूज़ करके, क्लास का यूज़ करके उसमें ये सारे डिटेल्स जो हमारे हम डेटाबेस में जब फीड करते हैं तो हम यूज़ करते हैं। तो जैसे यहाँ पे सबसे पहले ये साइन अप वाली जो हमने फंक्शनैलिटी यूज़ करी थी, ये साइन अप की REST एपीआई है, उसका एंड पॉइंट है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो भी रिक्वेस्ट से डेटा आता है उसमें से हम फर्स्ट नेम लास्ट नेम, क्योंकि हम जब साइन अप करते हैं तो यही वाली डिटेल लेते हैं, first name last name, date of birth, date of month, year and and user name and email are same. फिर उसके बाद जो है एक बैकएंड के लेवल पे एक बेसिक सी डिटेल हम चेक करते हैं। अगर यहाँ से सारी चीज़ें ठीक हैं तो हम आगे प्रोसीड करते हैं, डेटाबेस में स्टोर कर देते हैं। अगर यहाँ पे कुछ फेल हो जाता है देन वी यहाँ से हम एक जेसन एरर फेंक देते हैं और 400 एक एरर मैसेज भेज देते हैं। ठीक है, यहाँ पे ईमेल को चेक कर लेते हैं। उसके बाद हम जो है उसकी एंट्री जो है, इसकी एंट्री जो है, जो हमने यूजर क्लास बनाई थी उसका ऑब्जेक्ट में ये वाली जो फ्रंट एंड से डिटेल आई है उसको it's a kind of bean class. अगर आपको जावा का बीन क्लास का कॉन्सेप्ट पता है तो हम जावा बीन क्लास का ऑब्जेक्ट बना के यहाँ पे हम जो है आ, हमारे डेटाबेस के अंदर स्टोर करवा रहे हैं। तो ये हमारी होगी साइन अप एपीआई।
उसके बाद यहाँ पे एक होम का यूआरएल है। बेसिकली जैसे अगर हम जैसे ही होम होम को वो करते हैं डायरेक्टली इस यूआरएल पे जाते हैं तो हमारा sign in dot H T M L को रेंडर करना है, साइन अप पे हमारा sign up dot H T M L को रेंडर करना है, स्लैश होम पे स्लैश होम को रेंडर करना है। तो ये वो वाली मैपिंग्स है। उसके बाद नेक्स्ट एपीआई जो हमारी साइन इन की है, साइन इन में हम क्या करते हैं, जो रिक्वेस्ट से यानी कि जो फ्रंट एंड से हमारी रिक्वेस्ट आती है उसके डेटा से हम यूज़र नेम निकालते हैं, पासवर्ड निकालते हैं और सेम ऐसे एक सेशन का ऑब्जेक्ट बनाते हैं और हमारे यूज़र को क्वेरी करते हैं डेटाबेस के साथ कि क्या ये यूज़र एग्जिस्ट करता है। अगर एग्जिस्ट करता है तो हम यहाँ से सक्सेस रिटर्न कर देते हैं और हम होम वाले पेज के ऊपर चले जाते हैं। जैसे ही हम साइन इन होते हैं तो आपने देखा होगा साइन इन होते ही हम जो है होम वाले पेज के ऊपर आ जाते हैं जहाँ से हम सी एस वी को वो करते हैं। तो यहाँ से हम जैसे ही हम साइन इन होंगे यहाँ पे हम रिडायरेक्ट हो जाते हैं। और अगर हमारा ये यूज़र एग्जिस्ट नहीं करता है तो हम इनवैलिड यूज़र नेम और पासवर्ड का एरर दे देते हैं। उसके बाद ये वाला मैपिंग वही वाली साइन अप वाली और ये साइन इन वाली मैपिंग है। हाँ, उसके बाद एक जो एक और जो हमारी जो नेक्स्ट एपीआई है प्रोसेस सी एस वी, यहाँ से जो हम बेसिकली यहाँ से जब हम सी एस वी को अपलोड करते हैं, इस जैसे ही यहाँ से सी एस वी को अपलोड करेंगे और क्लस्टरिंग टाइप को सेलेक्ट करेंगे और सबमिट करेंगे तो हमारी ये वाली एपीआई जो है कॉल होगी प्रोसेस सी एस वी। यहाँ से फिर हम फाइल को रीड कर लेते हैं, फाइल जो और request form dot clustering type, यहाँ से हम क्लस्टरिंग टाइप इनमें से चेक कर लेते हैं कि यूज़र किस बेसिस के ऊपर क्लस्टरिंग करना चाह रहा है, प्रोडक्ट के ऊपर या पिन कोड के ऊपर। फिर यहाँ पे अगर क्लस्टरिंग प्रोडक्ट के बेस के ऊपर है तो ये वाला मेथड कॉल होगा, अगर पिन कोड के ऊपर है तो ये वाला मेथड कॉल होगा। अब इस मेथड के हम जो अंदर जो है हम डीएफ हमारा डेटा फ्रेम और जो स्केलर लेबल एनकोडर और k-means, ये चारों ऑब्जेक्ट हम भेज रहे हैं क्योंकि हम इनका यूज करना चाह रहे हैं। उसके बाद ये वाला लॉजिक है, यहाँ पे सिमिलर सा लॉजिक है जो हमने जुपिटर नोटबुक में दिखाया था कि हम जो हमें डेटा आएगा उसमें से रेलेवेंट कॉलम निकाल लेंगे, फीचर इंजीनियरिंग कर देंगे, अगर हमें कुछ एग्रीगेशन वगैरह करना है, कुछ एनकोडिंग वगैरह करनी है तो फिर मॉडल का यूज़ करके हम वो, that is very similar logic जो कि हमारा आ, हमने जुपिटर नोटबुक में देखा था। और ये हमारा सिमिलर लॉजिक जो है पिन कोड के ऊपर जो हमने ग्राफ जनरेट किया था वो वाला लॉजिक है। उसके बाद दैट्स ऑल, ये हमारा पूरा बैकएंड का कोड हो गया। और जल्दी से बहुत ही जल्दी जल्दी फ्रंट एंड का कोड दिखा देता हूँ। फ्रंट एंड में ज़्यादा कुछ है नहीं। यहाँ पे स्टाइल को मैं कवर नहीं करने वाला हूँ क्योंकि CSS स्टाइल वो it's not worth to cover. यहाँ पे बेसिकली वो हमारी सजा वेब पेज की सजावट है कि वो हमने कैसे CSS के वो सब वो किया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये मैं अभी सबसे पहले कर रहा हूँ आपका अपलोड सी एस वी वाला जो uh, आपका जो ये वाला होम पेज वाला जो बेसिकली है, यहाँ पे हम जैसे आप देख पा रहे हैं कि आप यहाँ से एक वो लेते हैं प्रोडक्ट या पिन कोड, इनमें से कौन सा वाला चेक्ड है, और सी एस वी फाइल को जो है अपलोड करवाते हैं। और ये सब ये वाला फॉर्म जब आप वो करते हैं उसके बाद अगर जैसे ही आपका सबमिट वो करोगे तो स्पिनर दिखा देते हो, अगर वहाँ पे स्पिन मतलब अगर टाइम ले रहा है तो आप स्पिनर दिखा देते हो। और यहाँ पे वो वाला कोड है कि जैसे ही जैसे ही आपका वो आएगा आ, क्या बोलते हैं रिस्पॉन्स आएगा, तो ये तीन टेबल बनाएगा, एक मैक्सिमम सोल्ड की, एक मीडियम सोल्ड की, ये उसका HTML कोड है, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे ये वाला दिखा देता हूँ जो हमारा JavaScript का लॉजिक है। तो यहाँ से हम जो फाइल अपलोड हो रही है वो फाइल को यहाँ से निकाल लेते हैं। अगर हमारी फाइल अपलोड हुई है, अगर हम फाइल अपलोड नहीं करेंगे तो ये यहीं से एरर दे देगा। फाइल अपलोड करेंगे, फाइल को उठाएंगे और वो फॉर्म डेटा के अंदर उसको अपेंड कर देंगे। और यहाँ से हम क्लस्टरिंग टाइप जो मतलब यूजर ने कौन से वाला रेडियो बटन सेलेक्ट किया है, प्रोडक्ट वाला या पिन कोड वाला, उसकी वैल्यू निकाल लेंगे। और यहाँ से हम फिर जैसे मैंने बताया था इसके पीछे slash process C S V वाली एपीआई एंड पॉइंट को कॉल होता है। जैसे ही यहाँ से हम सबमिट करेंगे तो हमने वही एपीआई एंड पॉइंट कॉल किया, पोस्ट एपीआई है, और उसको फॉर्म डेटा भेज देते हैं जो हमने यहाँ से लिया है। मतलब हमने एक यहाँ से फाइल ली है, फाइल का ऑब्जेक्ट लिया है और इनमें से ये लिया है कि अगर हमारा क्लस्टरिंग टाइप प्रोडक्ट टाइप है या पिन कोड टाइप है, तो जो भी होगा हम अकॉर्डिंगली वो वाली पॉपुलेट कर देंगे। अगर हमें एरर आता है तो हम यहाँ से एरर दिखा देते हैं। ये वो वाला फंक्शन है जो प्रोडक्ट टेबल को पॉपुलेट करता है, और नीचे ये वाला फंक्शन जो है पिन कोड टेबल को पॉपुलेट करता है। बेसिकली जैसे ही हम रिस्पॉन्स गेट करते हैं तो फिर जो प्रोडक्ट टेबल का रिस्पॉन्स आया है मैक्सिमम सोल्ड वाला, फिर मिनिमम सोल्ड वाला, मीडियम सोल्ड वाला, अकॉर्डिंगली जो भी डेटा आया उन टेबल्स में वो पॉपुलेट कर देगा, वो वाला लॉजिक है। उसके बाद साइन इन, साइन इन की सिंपल सी HTML फाइल है। यहाँ पे हमारा सी एस वी था, ये हमारा HTML का कोड है, वही हम यूज़र नेम लेते हैं, पासवर्ड लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पे JavaScript का कोड की बात कर लेते हैं। यहाँ से हमने यूज़र नेम को फैच कर लिया, पासवर्ड पासवर्ड को फैच कर लिया, और जो हमारी स्लैश साइन इन वाली एपीआई है उसको कॉल कर दिया। वहाँ से हम जो बॉडी हाई जो भी रिस्पॉन्स आया उसको जेसन में कन्वर्ट करके हमने देखा कि अगर हमारे पास सक्सेस आया है तो हम रीडायरेक्ट कर देंगे जो हम अ, इसमें डेटा में रीडायरेक्ट यूआरएल आता है। मतलब कि यहाँ पे मैं अगर दिखाऊं, हम जब साइन इन करते हैं, यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था, जब हम जब साइन इन करते हैं तो सक्सेसफुल साइन इन के बाद जो है हम हम कहाँ पे रीडायरेक्ट करते हैं, हम रीडायरेक्ट करते हैं नेक्स्ट वाले पेज पे which is our home dot H T M L. तो यहाँ पे मैं अगर दिखाऊंगा आपको, अ, हाँ यहाँ पे होगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे हम रीडायरेक्ट यूआरएल भी भेज रहे हैं। अगर जैसे बैकएंड से, अगर जैसे ही हमारा सक्सेस हो जाए तो हमें इस यूआरएल पे रीडायरेक्ट कर दे। तो फ्रंट एंड पे हम क्या कर रहे हैं, फ्रंट एंड पे हम जो है यहाँ पे उसको गेट कर रहे हैं और फिर हम विंडो की लोकेशन, मतलब हम उस फ्रंट एंड के पेज को रीडायरेक्ट कर रहे हैं जो भी पीछे से यूआरएल आया बैकएंड से, ठीक है। यहाँ पे फिर वो अगर एरर है तो हमें क्या दिखाना है, इनवैलिड यूजर नेम और वो सब है। और एरर आता है तो फिर हम यहाँ पे दिखाते हैं अगर रिस्पॉन्स में एरर है तो। ये हमारा साइन इन हो गया। उसके बाद लास्ट जो क्विकली हम जो इसका स्टाइलिंग हटा देते हैं। HTML सिंपल है, वही फॉर्म है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम और सब वो सब है। HTML की यहाँ पे अभी बात नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ही सिंपल है। उसके बाद बस डायरेक्टली जो है JavaScript की बात कर लेते हैं। JavaScript में हम जो भी यहाँ से फ्रंट एंड से वैल्यूज़ ले रहे हैं उनको इसके अंदर ये वेरिएबल्स के अंदर रीड कर लिया। ये रीड करने के बाद हम जो है हम ये वाली एपीआई कॉल भेजेंगे साइन अप वाली। साइन अप वाली में हमने जो ये साइन अप डेटा इसको एक ऑब्जेक्ट में बना के भेज दिया यहाँ पे एज ए बॉडी की फॉर्म में, और जो हमारा रिस्पॉन्स आया है रिस्पॉन्स को हमने फिर यहाँ से जेसन में कन्वर्ट कर लिया, और जेसन में कन्वर्ट करने के बाद जो भी मैसेज आता है हम उसको जो है अगर हमारा वो आता है तो हम सक्सेस आता है तो यहाँ से हम सक्सेस दिखा देंगे और साइन अप फॉर्म को रीसेट कर देंगे। मतलब अगर सक्सेस आ गया तो पूरा साइन अप फॉर्म जो है क्लीन क्लीन हो जाएगा, मतलब रीसेट हो जाएगा। और यहाँ पे अगर एरर आती है तो हम अकॉर्डिंगली एरर दिखा देते हैं। अगर मान लो आपने यूज़र नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो वो दिखा देते हैं, ईमेल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है तो वो दिखा देते हैं। और अगर उसके अलावा कोई और आ, कोई और एरर आ गया तो हम यहाँ से एरर दे देते हैं कि an error record please try again later. तो ये हमारा जो है पूरा कोड का जो है वर्क थ्रू हो गया। So that's all for this video guys. अगर आप अगेन इस प्रोजेक्ट को किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। And stay tuned for more such interesting videos on A I M L and other interesting technologies. Till the next video, bye bye, take care.